ही गाईज दिस सार्त गेंड यूर वाचिंग मोटेक्स टेक्स स्वाग है दोस्तों आप सभी कई करने वीडियो को हैं तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग करने वाले PC बिल्ड अंडर रुपीस 20,000 मेरे चानल के उपर ऐसे ही PC-related content के बारे में ही बात कर जाती है तो अगर आप लोग आप इंटरस्ट है ऐसे ही PC-related content के अंदर तो डेफिनेटी कर रहर हमारे चानल को सब्सक्राइब साथ ही में तबा उस बेल अकन को भी ताकि मैं फ्यूचर में जो भी नहीं भी डालूगा मिल जाएगए आप लोग उसकी इंस्टन नोटिपिकेशन आप मढ़ते हैं वीडियो में आगे और बात करते हैं हमारे main PC बिल्ड के बारे में अब देखो मैं यह जो PC बिल्ड होने वाला है यह 20,000 रुपे का PC बिल्ड है तो आप समझी सकते हो पफॉर्मेंस आप बहुत जादा एर एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो यह जो PC बिल्ड होगा यह आपको गेमिंग करवाएगा यार 720p के उपर Low to Medium सेटिंग्स के उपर और आपके जो FPS मेंटेन होंगे वो लगओ 40 to 50R होने वाले हैं तो बहुत जादा इससे कुछ एक्सपेक्ट मत करना ठीक है तो ऐसी ही आपको performance मिलने वाली है तो बढ़ते आगे और फटाफट से बात करते हैं हमारे processor के बारे में तो processor इसके अंदर यूज किया गया यार AMD के तरफ से Ryzen 3 2200G बहुत लोग कहेंगे कि भाई 3200G आ गया है वो क्यों नहीं यूज कर रहा है देखो यार फिर 4 fps maximum आपको 5 fps फालतु मिल जाएगे गेमस के अंदर इससे जादा आपको difference नहीं मिलेगा majorly आपको तो भाई आपको majority गेमस के अंदर आप लोग को 2-3 fps काई फर्क दिखेगा इससे जादा फर्क ही नहीं है तो भाई क्या फाइदा इतना जादा और 5000 रुपे डालनेगा इससे तो अच्छा भाई उस 5000 रुपे को बचा के रखो अपने जीपियू के अंदर लगाओगे न अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए तब उन 5000 का यूज करना तो वह जादा 5000 वर्थिट रहेंगे तो इसलिए आपको यह 2200 जी के साथ जाना चीए और आपको तो बता दिए मैंने गेमिंग कैसी करवाएगा 720 लो टू मीडियम सेटिंग्स के उपर आप लोग लगबग 40 से टेकनोलजी के उपर बनाया गया जो कि AMD का यार्जन अर्किटेक्चर यानि फर्स जनरेशन वाला अर्किटेक्चर है तो अवराल यह परफॉर्मेंस मैंने आपको पता दिए कैसी परफॉर्मेंस देगा और यह एक API यानि Accelerated Processing Unit बाद में आप इसके साथ एक GPU लगा लोग पारे में तो राम इसके अंदर यूज की गई है भाई Corsair की तरफ से Corsair Vengeance LPX 8GB RAM की टुटल एक स्टिक जो कि 3000 MHz की उपर क्लॉक्ट है आप चाहो तो आप इससे ओर क्लॉक्ट कर सकते हो अप टो 3400 MHz जो कि मैंने खुद कर रखिए बहुत बढ़ी हा राम है बहुत अराम से ओवर क्लॉक्ट हो जाती है आप भी इसको ओवर क्लॉक्ट कर सकते हो ठीक है कोई दिकत नहीं है यह आपको और 3000 MHz की उपर तो यह क्लॉक्ट है तो अगर आप इसको स्टॉक फ्रिक्वेंसी के पर भी उस करोगे तो भी आपको यह काफी अच्छी यार जो पर्फॉर्मे यूज करता है जो हमारा AP होता है तो इसलिए मिनिम्मम 8GB RAM तो होनी चाहिए AP वाले बिल्ट के अंदर और 16GB कर लोगे तो और जाद अच्छी बात है आप ही का बेनेफिट है उस चीज़ के अंदर लबग 2500 रुपीज की हमें एक स्टिक मिल जाएगी और अगर आप दो स्टि है जी हाँ आपको A320 motherboard के अंदर आपको HDMI port देखने को नहीं मिलता लेकिन यह जो आप लोगा motherboard है इसके अंदर आप लोगो HDMI port मिल जाता है तो यह काफी अच्छी और मेरे को इस motherboard की बात लग रही थी और नहीं तो आपको फिर VGA port करनेक्ट करना पड़ता इससे तो अच्छा भाई SSD और hard drive का combo SSD आप लोगो इसके अंदर यूज कर सकते हो भाई 240 GB के SSD जो कि आएगी वेस्टन डिजिटल की तरफ से green बहुत बढ़ी है SSD है यह लवक 2300 रुपे की हमें देखने को मिल जाती है मैं खुद personally उसको यूज करता हूँ काफी अच्छी SSD है और 120 GB की भी यूज कर सकत इसलिए 240 GB SSD लोग 500 600 रुपे का फर्क होता है सिर्फ 120 GB और 240 GB के अंदर maximum आप लोगो 600 700 रुपे का फर्क देखें कि इससे जादा फर्क भाई नहीं देखेगा mass storage के लिए आप इसके अंदर यूज कर सकते हो western digital की तरफ से blue 1 TB की hard drive जो की काफी अच्छी है hard drive है और आप लोगो mass storage के लिए आप लोगो काफी जादा help करेगी 7200 RPM की उपर या रही है spin करती है और आपका mass storage तो आपका ये हो जाएगा और आप windows अपनी इंस्टॉल कर सकते हो SSD के अंदर ताकि आपका जो system है वो काफी जादा है snappy बन जाए और आपकी जो भी windows का बूट टाइम हो वो कम हो जाए और साथी साथ आपके जो games की loading times है वो भी हर कम हो जाए बढ़ते आगे और अब हम बात करते हैं हमारी power supply के बारे तो 450 watt will be more than enough तो इस PCB के लिए मैंने यू 1550 super तो भी है power supply बहुत जादा enough रहेगी तो आप kind of future proof भी PC build के साथ यार हो जाओगे और इसी के साथ हमारा PC build यार खतम होता है cabinet हमारी रहे गई है cabinet के लिए आप कोई भी एक अपनी पुरानी cabinet यूज़ कर सकते हो लेगे अगर आपको आज की जमाने की कोई RGB cabinet चीए तो कफे अच्छी है दोनों cabinet है और हर एक चीज की फिर से बतारो लिंक मिल जाएगी आप लोगों description के देना तो वहाँ से आप इनको definitely यार बाइक कर सकते हो तो बस उस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जहुर से आर लाइक कर देना अपने दोस्तों के साथ जहुर से शेयर कर देना मैं मिलूंगा आप लोगों से एक और नए वीडियो के अंदर तब तक के लिया थैंक्स वाचिंग